Yes students, a very good morning to all of you. तो बच्चे हिंदी में हम कर रहे हैं कविता नंबर तेरह, जिसका नाम है सूरज जल्दी आना जी। इस कविता में जो बच्चे हैं वो सूरज को जल्दी आने को बोल रहे हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ठंड का मौसम है, ठीक है, बारिश भी हो चुकी है और उनके सारे कपड़े जो हैं वो गीले हैं और घर के जो खिड़कियाँ दरवाज़े हैं वो सारे क्या हैं, बारिश की सिलावट से सील गए हैं, ठीक है। तो वो सूरज देवता को बोल रहे हैं कि जल्दी से आओ और एक कटोरी भरकर हमें धूप की भी ले आना, क्योंकि हम खेल नहीं पा रहे हैं, सभी बच्चे घर के अंदर बैठे हुए हैं, ठीक है, और ठंड में इतना सारा कुहासा भर गया है कि हमें कुछ भी आर पार नज़र नहीं आ रहा, तो आप जल्दी से आ जाओ। इस कविता में हम कठिन शब्द जो हैं वो कर चुके हैं, इस पाठ का सुलेखन भी हम कर चुके हैं। उसके बाद मैंने आपको इसके प्रश्न उत्तर करवाए हैं और उसके बाद हम आज ये करेंगे। ये क्या है, आइए आपकी बुक का पेज नंबर है 82, प्रश्न नंबर 82। इसमें सबसे ऊपर आपको दिया गया है रंगों की बात। रंगों की बात यानी कि अलग-अलग रंग जो होते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, प्रश्न क्या है हमारा, कविता में धूप का रंग गोरा बताया गया है, तुम्हें धूप का रंग कैसा लगता है। अब कविता में बोला गया है कि एक कटोरी भरकर गोरी धूप हमें भी लाना जी। तो जो धूप है उसे गोरा बताया गया है, तो वो पूछ रहे हैं कि आपको धूप का कौन सा रंग लगता है। तो हम क्या लिखेंगे कि मुझे धूप का रंग सुनहरा लगता है। सुनहरा यानी गोल्डन कलर। सनलाइट जो होती है हमें शाइनिंग में नज़र आती है गोल्डन में, तो हमें धूप का रंग कैसा लगता है, सुनहरा। उसके बाद धूप कभी नहीं, धूप कब नहीं सुहाती। सुहाती मतलब अच्छी नहीं लगती। धूप हमें किस किस मौसम में अच्छी नहीं लगती, कौन से मौसम में धूप बिल्कुल नहीं सुहाती और किसी मौसम में हमें धूप अच्छी लगती है, तो कब हमें धूप है जो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। जैसे कि गर्मियों के मौसम में इतनी ज़्यादा धूप होती है, इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, अगर कोई आपको बोले कि आप धूप में खड़े हो जाओ तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी धूप। लेकिन सर्दियों के मौसम में जब कुछ भी नज़र नहीं आता, जब इतनी ठंड होती है, तो हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं कि थोड़ी सी धूप हमें मिल जाए। तब तुम धूप से बचने के लिए क्या क्या करते हो। वो बोल रहे हैं कि जिस मौसम में आपको धूप बिल्कुल अच्छी नहीं लगती उस मौसम में आप धूप से बचने के लिए क्या क्या करते हो। तो हम क्या करते हैं, छाता लेकर जाते हैं। जब भी हमें धूप में जाना होता है तो हम अम्ब्रेला यानी कि छाता लेके जाते हैं ताकि हमें धूप ना लगे। साथ में पानी लेकर जाते हैं, अपनी वाटर बॉटल साथ लेके जाते हैं ताकि जब भी हमें प्यास लगे हम पानी पी सकें।
सूती कपड़े पहनते हैं। तो ये हमने क्लोथ्स चैप्टर ईवीएस में भी किया है कि we wear cotton clothes in summer. हम गर्मियों में कॉटन के कपड़े यानी कि सूती कपड़े पहनते हैं। उसका रीज़न क्या है कि गर्मियों में हमें बहुत ज़्यादा पसीना आता है और जो कॉटन के कपड़े होते हैं, सूती कपड़े होते हैं, वो हमारे पसीने को सबसे जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ओके, उसके बाद और क्या करते हैं हम, आइसक्रीम खाते हैं धूप से बचने के लिए। सिर ढक कर रखते हैं, तो किसी कपड़े से हम अपना जो सर है वो ढक के रखते हैं ताकि हमारे सर के ऊपर सीधी धूप ना आए। ओके, तो ये सब करते हैं हम। सभी बच्चों ने ये जो काम है वो पेंसिल से ही अपनी बुक में फिल करना है, no need to write in your notebook. Next है शब्दों का मेल। तो इसमें क्या किया हुआ है, मेल मतलब आपको चार चार शब्द लिखे लिख के दिए गए हैं। इन चारों में से एक एक शब्द अलग है, एक एक शब्द कोई अलग है और हमें बताना है कि वो कौन सा है और क्यों है। तो फर्स्ट है बारिश। बारिश के आगे लिखा है पानी, गीला, बादल, पटना। तो बारिश में पानी भी आता है, गीले भी होते हैं, बादल भी होते हैं, लेकिन पटना नहीं हो सकता क्योंकि पटना क्या है, पटना एक शहर का नाम है। पटना एक जगह है, एक शहर का नाम है, सिटी है पटना। तो पटना अलग हो गया तो हम पटना को सर्कल कर देंगे, ठीक है। उसके बाद है घर, दरवाज़ा, खिड़की, साबुन, दीवार। तो घर में दीवारें भी होती हैं, खिड़की भी होती है, दरवाज़ा भी होता है। ये तीनों चीज़ें घर से रिलेटेड हैं। लेकिन जो साबुन है वो एक यूज़ करने वाली चीज़ है, वो अलग कैटेगरी की है, तो हम साबुन को सर्कल करेंगे। ऐसे ही सूरज, सूरज से हमें धूप भी मिलती है, पसीना भी आता है, गर्मी भी लगती है, लेकिन जो धरती है वो अलग है, तो हम धरती को सर्कल करेंगे। ऐसे ही कटोरी, कटोरी एक बर्तन है, कढ़ाई भी बर्तन है, तश्तरी भी एक बर्तन जैसा होता है जिसे हम पतीले के टाइप बोल सकते हैं। चूल्हा, गिलास, तो चूल्हा जो है वो अलग है। ओके, नेक्स्ट है page number eighty three. Page number eighty three पर आ चुके हैं हम। इस पे ये क्वेश्चन आंसर्स दिए गए हैं। अगर ऐसा हो तो आपको एक कंडीशन दी होगी कि अगर ऐसा हो तो क्या होगा। अगर धूप ना हो तो क्या होगा, पेड़ पौधे और सभी इंसान मर जाएंगे। जैसे कि हमें ज़िंदा रहने के लिए हवा, पानी, खाना, ये तीनों चीज़ें चाहिए, ऐसे ही हमें धूप भी चाहिए क्योंकि हमें सनलाइट भी चाहिए और जो पेड़ पौधे हैं उन्हें तो बहुत ही ज़्यादा सनलाइट चाहिए, ठीक है। तो अगर धूप ना हो तो इंसान और पेड़ पौधे दोनों ही मर जाएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट है, अगर हवा ना हो तो क्या होगा? अगर हवा ही नहीं होगी तो कोई भी सांस नहीं ले पाएगा और फिर भी सारे इंसान और पेड़ पौधे और जानवर सभी मर जाएँगे। तो तभी सभी सांस नहीं ले पाएँगे। ओके? अगर पानी ना हो तो क्या होगा? तो सभी जीव मर जाएँगे। जीव यानी सभी पेड़ पौधे भी पानी के बिना सूख जाएँगे, बिल्कुल ही। सभी जानवरों को भी पानी चाहिए होता है, ठीक है, और इंसानों को तो चाहिए ही होता है। तो सभी जीव जो हैं वो मर जाएँगे। अगर पेड़ पौधे ना हों तो क्या होगा? तो हम सबको भोजन प्राप्त नहीं होगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमें जो गेहूँ है, चावल है, फल है, सब्जियाँ हैं और जितने भी तेल हैं वो सारे कहाँ से मिलते हैं हमें? खेतों से मिलते हैं, पेड़ पौधे देते हैं हमें। सारे फल और सब्जियाँ प्लांट्स होते हैं, ठीक है। ऐसे ही जो हमारी रोटी खाते हैं हम, जो गेहूँ है, जो चावल हैं, जो दाल है, वो सभी क्या है? प्लांट कैटेगरी है। तो अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे तो हम सभी को भोजन मिलेगा ही नहीं। नेक्स्ट है, कौन सा बहाना? सूरज का अभी आने का मन नहीं है ठंड में, है ना? तो वह बच्चों को क्या बहाने बना कर मना मना करेगा? जैसे कि आपका कभी-कभी नहाने का मन नहीं होता है ना, आपका कभी-कभी होमवर्क करने का मन नहीं होता, तो आप बोलते हैं कि आज मेरा मन नहीं है, मेरा सर दर्द कर रहा है, मुझे ठंड लग रही है, मैं थक गया हूँ, है ना, ऐसे बहाने मारते हो ना आप। तो जो सूरज है उसका भी आने का मन नहीं है तो वो क्या-क्या बहाने मारेगा? आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज मेरी रोशनी चली गई है, मैं थक गया हूँ, तो वो ऐसे ऐसे बहाने मार सकता है। ये था हमारा पेज नंबर 83। उसके बाद है पेज नंबर 84, आप सभी देख सकते हैं, this is our page number 84। इसमें क्या है, कुहासे का मतलब है कोहरा या धुंध। तो कोहरा किस मौसम में छा जाता है? सभी को पता है कि कोहरा सर्दी के मौसम में छा जाता है। उसके बाद है सूख जा भाई सूख जा, मान लो कल स्कूल से घर आते हुए तेज़ बारिश में तुम भीग गए, तुम इन्हें कहाँ सुखाओगी? तो ये हमें तीन चीज़ें दी गई हैं, हम इन्हें कहाँ कहाँ सुखाएंगे? कमीज़, तो मैंने इनके आंसर्स एक पेज पे लिखे हैं, ध्यान से देखिए बेटा, ये थोड़ा सा फोल्ड हो गया है। अभी देखो, ये है कमीज़, फर्स्ट है कमीज़, तो इसे घर के आंगन में तार में सुखा दूंगा, जैसे कि सबके घर में तार होती है कपड़े सुखाने वाली, यह एक से दो घंटे में सूख जाएगी। तो धूप में हम इसे आंगन में तार में सुखा देंगे तो यह एक से दो घंटे में सूख जाएगी। कौन? कमीज़। उसके बाद है बस्ता, यानी कि जिसे हम बैग बोलते हैं, तो बैग थोड़ा मोटा होता है, उसका कपड़ा थिक मटेरियल से बना होता है। घर के आंगन में सुखा दूंगा, इसे भी हम घर के आंगन में सुखाएंगे, छत पे भी सुखा सकते हैं। इसे सूखने में पूरा दिन लगेगा, अगर अच्छी धूप हो तो इसे पूरा दिन लगेगा सूखने के लिए। ओके, नेक्स्ट है जूते। तो जब हम शूज़ धोते हैं, वॉश करते हैं उन्हें, इसे आंगन में वहाँ रखेंगे जहाँ अच्छी धूप हो, और इसे हम छत पे भी रख सकते हैं धूप में। इसे सूखने में एक से दो दिन लगेंगे। ओके, सो इन चीज़ों को हम ऐसे सुखा सकते हैं। इनके आंसर्स थोड़े बड़े थे तो मैंने ये पेज पे लिख दिए हैं। आप ये तीन आंसर्स अपनी कॉपी में लिख सकते हैं क्योंकि बुक में जगह बहुत कम है। ओके, नेक्स्ट देखो, फ़र्क पहचानो। तो डिफरेंस क्या है इनमें? ये है बेटा फीता और ये है फीका। जब फ के पैर में या किसी भी अक्षर के पैर में बिंदी आ जाती है तो वो सॉफ्ट साउंड में आ जाता है, या जैसे कि हम बोलते हैं फल, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ फल तो मैं फ की जो आवाज़ आएगी वो किसकी वजह से आएगी? बिंदी की वजह से। ये है फीका और ये है फीका। पहले ये देखो लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं नीचे, पहले फ़ी में बिंदी लगी है जबकि दूसरे फ़ी में बिंदी नहीं है। ये दोनों वर्ड्स को ध्यान से देखो, इसमें बिंदी लगी हुई है और इसमें बिंदी नहीं लगी है। तो जिसमें बिंदी लगी होगी उन्हें बोलने और सुनने में हमें सॉफ्ट साउंड, मतलब कि थोड़ा सॉफ्ट महसूस होगा, जैसे कि फीता, लेकिन फीका, ठीक है। तो ये हमें तीन तीन शब्द दिए हैं, हमने इनके जैसा एक और शब्द बनाना है, जैसे कि काफ़ी, सफ़ेद, तारीफ़। तो इसमें जो फ है वो सॉफ्ट साउंड में आ रहा है क्योंकि उसके पाँव में बिंदी है। तो इसके जैसा एक और शब्द हम बनाएंगे शरीफ। ओके, तो यहाँ पे भी बिंदी आ जाएगी, लेकिन इनमें बिंदी नहीं है। फिर फैलना, फटना, ठीक है, तो हमें क्या बना दिया? फूल, ठीक है, या फूल, जैसे भी, क्योंकि इसमें बिंदी नहीं है तो हम इसे बोलेंगे भी वैसे, ऐसे तो हम ऐसे भी बोल सकते हैं फिर, फिर, लेकिन उसमें बिंदी नहीं है तो हम वैसे ही प्रोनाउंस करेंगे उसे। ओके बेटा, तो आज का जो आपका काम है वो क्या है? Page number 82, page number 83 और पेज नंबर 84। ये मैंने आपको तीनों अच्छे से समझा दिए हैं। पेंसिल से सभी बच्चों ने सुंदर सुंदर ये अपनी अपनी बुक में करना है। Okay class, thank you class, have a nice day to all of you.